नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. दूर्गा अष्टमी, जिसका लोग पूरे साल इंतज़ार करते हैं, यानी Navratri का अष्टमी तिथि को मनाए जाने वाला पर्व, जिसे हम महागौरी अष्टमी भी कहते हैं। और इस दिन तमाम तरह के प्रयोग टोने टोटके किए जाते हैं। माता रानी को प्रसन्न करने के लिए हम तरह तरह के उपाय करते हैं। उसमें से एक उपाय दूध का भी है। तो क्यों ना इस उपाय को करके परमानेंट स्थिर रख लें अपने घर में धन को, माँ लक्ष्मी को। तो करेंगे क्या, आइए हम आपको विस्तार से बतलाते हैं। दोस्तों, पैसे की ज़रूरत भला किसे नहीं है। इस भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में सबको पैसा चाहिए और माता महागौरी के आठवें स्वरूप को आप मनाइएगा ज़रूर, लेकिन कैसे? महागौरी का एक सुबह, आप सुबह से लेकर रात तक कभी भी कर सकते हैं, घर में, मंदिर में, कहीं भी, कोई दिक्कत नहीं है। एक कटोरी में दूध ले लें और ये दूध गर्म किया हुआ नहीं होगा, बल्कि कच्चा दूध, पैकेट वाला दूध भी चलेगा, लेकिन अगर गाय का दूध मिल जाता है तो अति उत्तम। अब एक चांदी का सिक्का ले लें। चांदी का सिक्का छोटा बड़ा मायने नहीं रखता, बस सिक्का ले लें। अब ये जो दूध है इसमें चांदी का सिक्का डाल दें और माता गौरी को अर्पित कर दें। अब माता महागौरी से धन आने की, धन बने रहने की, धन टिकने की प्रार्थना करें। उनसे प्रार्थना करें कि आपके जीवन में जितने भी ग्रह हैं सभी अनुकूल प्रभाव देने लगे और जीवन में खुशियां आने लगे। अब वहाँ पर आप कुछ देर माँ के मंत्रों का, माँ के भजन का जप कीजिए। दुर्गा सप्तशती पढ़ सकते हैं, कुंजी का स्तोत्र पढ़ सकते हैं, आपको जो मर्जी दुर्गा जी के नाम ले लें बत्तीस, वो करें। इसके बाद इस सिक्के को धोकर अपने पास, अपने पर्स में या फिर जहां आपका धन रहता है वहां पर सुरक्षित रख लें। आप चाहे तो खुला भी रख सकते हैं या फिर लाल कपड़े या लाल कागज़ में लपेट के भी रख सकते हैं। धन के स्थान पे रख लें, पूरे साल जमकर आएगा पैसा, यानी बरकत ही बरकत। धीरे धीरे दिन दूनी रात चौगुनी आप तरक्की करते चले जाएंगे, धन आने के मार्ग आपको मिलेंगे। अब ये जो दूध है इसका क्या करें, इसको या तो आप किसी को दान भी कर सकते हैं या प्रसाद के रूप में अगर आप चाहें तो सब कोई ग्रहण भी कर सकते हैं। या अगर आपको लगता है कि बहुत लेट हो चुका है पूजा पाठ करते, तब ऐसे में आप गाय को भी खिला सकते हैं। तो दोस्तों, बहुत छोटा सा उपाय है, इसको करने से आपको लाभ हंड्रेड परसेंट होगा। ये कटोरी जिसमें आप दूध रखेंगे, सिर्फ पीतल वगैरह का, तांबे का मत लीजिएगा, आप स्टील की ले लें, आप चांदी की ले लें, जिसमें दूध खराब ना हो ऐसी वस्तु लेकर इसमें आप माँ को भोग लगाइए। हर हर महादेव। हम फिलहाल आपसे विदा लेते हैं, धन्यवाद।